कई वीक्स के डिले के बाद ola electric के कस्टमर्स को इलेक्ट्रिक जूस टेस्ट करने को मिला S1 Pro फ्रूट के टेस्ट राइड्स के फॉर्म में। कंपनी के सीईओ भविष्य अग्रवाल ने ओला S1 और S1 Pro के फाइनल delivery date बताया, जो है 15 दिसंबर। एक और electric scooter इंडियन रूम्स में इको फ्रेंडली वाइब्स स्प्रेड करने वाली है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि फर्स्ट बैच में कितने यूनिट्स रोल होने वाले हैं। अगर आप भविष्य अग्रवाल की शेयर की हुई पिक देखेंगे तो रफ एस्टिमेट होगा 500 electricvehicles, लेकिन हमें पिक्चर से स्कूटर काउंट नहीं करना बल्कि ऑफिशियल स्टेटमेंट चेक करना होगा। ऑफिशियल स्टेटमेंट के हिसाब से future factory की कैपेसिटी है 1 मिलियन स्कूटर्स एनुअली। अगर फैक्ट्री 10% भी ऑपरेशनल होगी तो ola electric फर्स्ट बैच से 83,333 स्कूटर्स डिलीवर कर सकती है। एनुअल कैपेसिटी का मतलब 12 मंथ्स। 10% एनुअल कैपेसिटी की वैल्यू है 1 मंथ या 83,333। ola electric ने डिलीवरी डेट लेट होने का रीज़न बताया सेमीकंडक्टर और स्पेयर पार्ट्स की ग्लोबल शॉर्टेज। इन फैक्टर्स को देखते हुए अगर ola electric 8,333 स्कूटर्स भी डिलीवर करे, जो एनुअल कैपेसिटी का 1% है, तो कस्टमर्स के 2021 का रिव्यू काफ़ी अच्छा रहेगा। कस्टमर्स के लिए बेस्ट न्यू ईयर 2022 से स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि कंपनी अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने वाली है। कंपनी डिलीवरी में उनको प्रायोरिटी दे रही है जिन्होंने फुल पेमेंट कर दी है। हम होप कर रहे हैं कि ola electric scooter देश के हर हिस्से में दिखेगी अगर सब कुछ शेड्यूल टाइम के हिसाब से चलेगा। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि ola electric hyper fast charging station कब तक सेट करेगी। All the best to ola electric scooters. Go green, go electric.